हाय गाइस, मैं हूं अमरीन, amreenkaashiyana में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं सब ठीक होंगे। मैं भी एकदम ठीक हूं। आज मैं बनाने जा रही हूं mutton keema Roll. चलिए चलते हैं।
मैं बनाने जा रही हूँ mutton keema Roll. बहुत ज़्यादा मज़े का बना था और ठंडी है तो इसमें ये गरम गरम रोल बहुत ज़्यादा मज़े का आ रहा था। चलिए चलते बनाते हैं। उसके लिए मैंने एक कुकर लिया, उसमें चार चम्मच तेल गरम करने के लिए रख दिया। तो जब तेल अच्छे से गर्म हो गया तो मैंने आधा चम्मच ज़ीरा डाला और आधा कप चॉप करा हुआ प्याज डाला, बिल्कुल बारीक बारीक चॉप करा हुआ था। आप स्लाइस में भी चॉप कर सकते हो। उसके बाद अच्छे से इसको भूंजा और जब इसका थोड़ा सा कलर चेंज होने लगा तब मैंने डाला है एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको भी अच्छे से भूंजा है इसके साथ में। अब इसका कलर थोड़ा सा डार्क होने तक इसको भूनना है और ये देखो इसका कलर एकदम डार्क होने लगा है। अब मैंने यहाँ पे डाला है 200 ग्राम mutton keema. keema को डाल के अच्छे से इसको भूनना है, बहुत देर तक इसको अच्छे से भूनना है। और इस प्याज के साथ में अभी थोड़ी देर भूनने के बाद में ये ऑटोमेटिक पानी रिलीज़ करने लगेगा, तब तक इसे भूनना है। फिर इसमें मैंने थोड़ी देर भूनने के बाद मैंने डाला आधा चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, एक चम्मच धनिया का पाउडर, एक चम्मच ज़ीरे का पाउडर और आधा चम्मच garam masala powder डाल के अच्छे से इसको भी भूनना है। मसाले की कच्ची स्मेल ख़त्म होने तक बहुत अच्छे से इसको भूनना है। जब ये, जब तक इसका तेल छोड़ ना देना तब तक इसको भूनना है और मीडियम फ्लेम पे मैंने इसको भूंजा था। फिर इसके बाद मैंने डाला है दो बड़े चम्मच दही। ये प्लेन वाला दही था और इसको भी डाल के अच्छे से इसको भूंजा है। और इसको डालने के बाद में ना बहुत तेज़ पानी छोड़ने लगा था तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा फ्लेम हाई करा था। ये देखिए भूंज गया था। और यहाँ पे डाला है, जब ये पानी तेल छोड़ दिया ना तब मैंने यहाँ पे डाला एक कप पानी डाल के अच्छे से इसको चार सीटी लगाने के लिए रख दिया था मैंने हाई फ्लेम पे। उसके बाद तब तक मैंने ये आटा सान गूंद लिया है। मैंने एक बाउल लिया, उसमें एक कप गेहूं का आटा लिया, एक चौथाई चम्मच नमक और आधा चम्मच शक्कर डाली है, दो बड़े चम्मच तेल डाला है। डाल के और इसको लुकवार्म वाटर से आटा गूंदेंगे तो बहुत अच्छा सा आटा गूंद जाता है। और फिर मैंने डाला एक चौथाई चम्मच अजवाइन का और डाल के अच्छे से इसको गूंदा है। पहले तो हाथ से ऐसे मिक्स किया, उसके बाद में थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के, पानी मेरा गर्म था और हल्का हल्का सा पानी डाल के और इसको गूंदा है। मेरा पानी इसमें लगा था एक चौथाई कप। आप अपने अंदाज से इसको गूंदिएगा, एकदम टाइट सा मुझे आटा चाहिए। ये देखिए आटा गूंद के रेडी हो गया है, मैं इसको साइड पे कर दूंगी। फिर मैंने दही ली है, उसमें ये हरी मिर्ची और धनिया और नमक का पेस्ट बना के और इसमें डाल दिया है मैंने। ये भी मेरी चटनी तैयार हो गई है, इसको भी साइड पे कर लेंगे। फिर इस बाद एक पैन लिया है, उसमें दो चम्मच तेल गरम किया है, एक चौथाई कप स्लाइस करी हुई प्याज, उसको अच्छे से भूंजा है थोड़ी देर के लिए, इसकी हल्की सी कच्ची बन ख़त्म हो जाए। और एक चौथाई कप स्लाइस करा हुआ शिमला मिर्च, इसको भी थोड़ी देर के लिए भूंजेंगे और एक साइड पे कर देंगे।
उसके बाद अब इसको चेक कर लेंगे, बहुत अच्छे से ये keema पक चुका है। अगर इसमें पानी है तो आप इसको पानी को बिल्कुल एकदम सुखा दीजिएगा, एकदम ड्राई चाहिए। ये देखिए, ये बिल्कुल ड्राई है और एकदम परफेक्ट keema बन के रेडी हो गया है। अब पराठे को बेल लेते हैं। मैंने एक डो लिया और डो को बस ये एक डो लिया, डो को ऐसी बॉल्स बना के और इसको बेल लेंगे प्लेन सा। उसके बाद आप जो भी शेप में पराठा बनाते हैं आप बना सकते हैं, जैसा भी बनाते हैं आप बना सकते हैं। मैंने, मैं बस ऐसा लंबा बड़ा सा पराठा बेल लेती हूँ और बेलने के बाद में हल्का सा ऑयल लगा के और हल्का सा सूखा आटा डस्ट करके उसके बाद में मैं बीच से ऐसे कट करती हूँ और कट करके रोल कर लेती हूँ। कट करके रोल करके और इसका एक ऐसा ये देखिए, इससे बहुत अच्छा सा लच्छा बन जाता है। ये देखिए, और सिंपल भी है। बस इसमें आ, सारे ऐसे ही मैंने बना लिए थे। उसके बाद आटा लगा के और इसको भी बड़ा सा एक पराठा बना लिया। उसके बाद में दोनों साइड से ऑयल से आ, सेक लिया। आप मैदे का भी पराठा बना सकते हो, पर मैदे का पराठा बहुत ज़्यादा अनहेल्दी हो जाएगा और ये हेल्दी वर्जन है। ये देखिए, पराठा बड़ा सा बेल लिया है, बेल के और इसको सेक लेंगे। है ना सिंपल सा, बहुत ज़्यादा मज़े का बनता है और बहुत ज़्यादा सिंपल भी है। आप लोग लाजमी ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आप इसे मैंने तेल से सेका है, आप बटर, घी आ, कोई भी चीज़ से इसको सेक सकते हैं। अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक दोनों साइड से ये देखिए हमारा पराठा सेक चुका है, बहुत ही अच्छा क्रिस्पी हो चुका है। अब इस सारे पराठे ऐसे ही बना लेंगे। उसके बाद में पराठे के ऊपर मैंने जो वो दही वाली चटनी बनाई थी वो लगाएंगे। लगाने के बाद जो मेरा keema है वो keema को बीच में ऐसे रख के और ऊपर से जो प्याज और शिमला मिर्च मैंने हल्का सौते किया था वो डाल देंगे। आप यहाँ पे कच्चा भी डाल सकते हैं। उसके ऊपर मैंने थोड़ी सी चटनी और लगाई, लगा के बस इसका रोल बना लिया। बहुत ज़्यादा मज़े का बना था। आप लोग लाजमी ट्राई ज़रूर करिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करिएगा और शेयर करिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा मेरे चैनल को। Bye guys.
agar hmari videos acchi lagi to please like करिएगा, share करिएगा, subscribe करिएगा मेरे चैनल को। Bye guys.